पृष्ठ एक सौ सैंतालीस। अध्याय बारह। कैसे बनता है रेडियो नाटक? इस पाठ में पढ़ें रेडियो नाटक की परंपरा, सिनेमा, रंगमंच और रेडियो नाटक समानता और अंतर, रेडियो नाटक में ध्वनि संकेतों की महत्ता, रेडियो नाटक की अवधि और पात्र। ये एक कष्टदायक सच्चाई है कि एक स्वतंत्र साहित्यिक विधा के रूप में रेडियो नाटक हिंदी में अभी तक कोई जगह नहीं बना पाया है। नेमीचंद जैन, मशहूर रंगकर्मी एवं साहित्यकार। आज से कुछ दशक पहले एक जमाना ऐसा भी था जब दुनिया में न टेलीविज़न था, न कंप्यूटर। सिनेमा हॉल और थिएटर थे तो, लेकिन उनकी संख्या आज के मुकाबले काफ़ी कम होती थी और एक आदमी के लिए वो आसानी से उपलब्ध भी नहीं थे। ऐसे समय में घर में बैठे मनोरंजन का जो सबसे सस्ता और सहजता से प्राप्त साधन था, वो था रेडियो। रेडियो पर खबरें आती थीं, ज्ञानवर्धक कार्यक्रम आते थे, खेलों का आंखों देखा हाल प्रसारित होता था। एफएम चैनलों की तरह गीत संगीत की भरमार रहती थी। टीवी धारावाहिकों और टेलीफिल्मों की कमी को पूरा करते थे रेडियो पर आने वाले नाटक। हिंदी साहित्य के तमाम बड़े नाम साहित्य रचना के साथ-साथ रेडियो स्टेशनों के लिए भी नाटक लिखते थे। पृष्ठ 148। रेडियो नाटक से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। एक, नाट्य आंदोलन के विकास में रेडियो नाटक की अहम भूमिका रही है। दो, सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो एक दृश्य माध्यम नहीं, श्रव्य माध्यम है। तीन, रेडियो की प्रस्तुति संवादों और ध्वनि प्रभावों के माध्यम से होती है। चार, फ़िल्म की तरह रेडियो में एक्शन की गुंजाइश नहीं होती। पाँच, चूँकि रेडियो नाटक की अवधि सीमित होती है, इसलिए पात्रों की संख्या भी सीमित होती है, क्योंकि सिर्फ़ आवाज़ के सहारे पात्रों को याद रख पाना मुश्किल होता है। छह, पात्र संबंधी विविध जानकारी संवाद एवं ध्वनि संकेतों से उजागर होती है। उस समय ये बड़े सम्मान की बात मानी जाती थी। हिंदी व अन्य भारतीय भाषाओं के नाट्य आंदोलन के विकास में रेडियो नाटक की अहम भूमिका रही है। हिंदी के कई नाटक जो बाद में मंच पर भी बेहद कामयाब रहे, मूलतः रेडियो के लिए लिखे गए थे।
धर्मवीर भारती कृत अंधा युग और मोहन राकेश का आषाढ़ का एक दिन इसके श्रेष्ठ उदाहरण हैं। लेकिन फ़िलहाल हम इस पर ध्यान देंगे कि रेडियो नाटक लिखे कैसे जाते हैं। सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो नाटक में भी चरित्र होते हैं। उन चरित्रों के आपसी संवाद होते हैं और इन्हीं संवादों के ज़रिए आगे बढ़ती है कहानी। बस सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो नाटक में विजुअल्स अर्थात दृश्य नहीं होते। यही सबसे बड़ा अंतर है रेडियो नाटक तथा सिनेमा या रंगमंच के माध्यम में। रेडियो पूरी तरह से श्रव्य माध्यम है, इसीलिए रेडियो नाटक का लेखन सिनेमा व रंगमंच के लेखन से थोड़ा भिन्न भी है और थोड़ा मुश्किल भी। आपको सब कुछ संवादों और ध्वनि प्रभावों के माध्यम से संप्रेषित करना होता है। यहाँ आपकी सहायता के लिए न मंच सज्जा तथा वस्त्र सज्जा है और न ही अभिनेता के चेहरे की भावभंगिमाएं, वरना बाकी सब कुछ वैसा ही है। एक कहानी, कहानी का वही ढांचा, शुरुआत, मध्य, अंत, इसे यूँ भी कह सकते हैं परिचय, द्वंद्व, समाधान। बस ये सब होगा आवाज के माध्यम से। कहानी की विस्तृत जानकारी आपको कथा लेखन और नाट्य लेखन के अध्यायों से मिल ही गई होगी। सबसे पहले बारी आती है कहानी चुनने की। कहानी आपकी मौलिक हो या चाहे किसी और स्रोत से ली हुई, उसमें निम्न बातों का ध्यान जरूर रखना होगा। कहानी ऐसी ना हो जो पूरी तरह से एक्शन अर्थात हरकत पर निर्भर करती हो, क्योंकि रेडियो पर बहुत ज्यादा एक्शन सुनाना उबाऊ हो सकता है। मान लीजिए आपकी पूरी कहानी का आधार पीछा करना है। अपराधी अपराध करके भाग रहा है, पुलिस उसके पीछे लगी है और बीच-बीच में दिलचस्प नाटकीय घटनाएँ घटती हैं। अब सिनेमा में इसे बड़ी खूबसूरती से पेश किया जा सकता है, लेकिन रेडियो में ये कथानक शायद अपना पूरा असर बनाने में कामयाब ना हो, क्योंकि सिर्फ आवाज़ों की मदद से आप अपराधी और पुलिस की भागदौड़ से पैदा होने वाले रोमांच का सृजन नहीं कर पाएँगे। या मान लीजिए आपकी कहानी क्रिकेट या फुटबॉल जैसे खेल के इर्द-गिर्द बुनी हुई है। अब इस पर अच्छा सिनेमा तो बन सकता है, लेकिन रेडियो नाटक नहीं। इसलिए कहानी का चुनाव अपने माध्यम को समझते हुए करिए। पृष्ठ एक सौ उनचास। कहानी के कुछ मूल तत्व। कहानी सिर्फ घटना प्रधान न हो, अवधि ज्यादा न हो, पात्रों की संख्या सीमित हो। दूसरी बात, आमतौर पर रेडियो नाटक की अवधि 15 मिनट से 30 मिनट होती है। उसके दो कारण हैं। श्रव्य माध्यम में नाटक या वार्ता जैसे कार्यक्रमों के लिए मनुष्य की एकाग्रता की अवधि 15 से 30 मिनट ही होती है, इससे ज्यादा नहीं।
दूसरे, सिनेमा या नाटक में दर्शक अपने घरों से बाहर निकलकर किसी अन्य सार्वजनिक स्थान पर एकत्रित होते हैं। इसका मतलब वो इन आयोजनों के लिए एक प्रयास करते हैं और अनजाने लोगों के एक समूह का हिस्सा बनकर प्रेक्षागृह में बैठते हैं। अंग्रेजी में इन्हें कैप्टिव ऑडियंस कहते हैं, अर्थात एक स्थान पर कैद किए गए दर्शक। जबकि टीवी या रेडियो ऐसे माध्यम हैं कि आमतौर पर इंसान अपने घर में अपनी मर्जी से इन यंत्रों पर आ रहे कार्यक्रमों को देखता या सुनता है। सिनेमा घर या नाट्य गृह में बैठा दर्शक थोड़ा बोर हो जाएगा, लेकिन आसानी से उठकर जाएगा नहीं। पूरे मनोयोग से जो कार्यक्रम देखने आया है देखेगा, जबकि घर पर बैठकर रेडियो सुनने वाला श्रोता मन उचटते ही किसी और स्टेशन के लिए सुई घुमा सकता है या उसका ध्यान कहीं और भी भटक सकता है। इसलिए अमूमन रेडियो नाटक की अवधि छोटी होती है और अगर आपकी कहानी लंबी है तो फिर वो एक धारावाहिक के रूप में पेश की जा सकती है, जिसकी हर कड़ी पंद्रह या तीस मिनट की होगी। यहाँ एक बात और समझ लीजिए, रेडियो पर निश्चित समय पर निश्चित कार्यक्रम आते हैं, इसलिए उनकी अवधि भी निश्चित होती है। पंद्रह मिनट, तीस मिनट, पैंतालीस मिनट, साठ मिनट वगैरह। अब क्योंकि आपके रेडियो नाटक की अवधि ही सीमित है, तो फिर अपने आप ही पात्रों की संख्या भी सीमित हो जाएगी, क्योंकि श्रोता सिर्फ आवाज के सहारे चरित्रों को याद रख पाता है। ऐसी स्थिति में रेडियो नाटक में यदि बहुत ज्यादा किरदार हैं तो उनके साथ एक रिश्ता बनाए रखने में श्रोता को दिक्कत होगी। अगर संख्याओं में बात करनी है तो हम इस प्रकार कह सकते हैं, पंद्रह मिनट की अवधि वाले रेडियो नाटक में पात्रों की अधिकतम संख्या पाँच से छह हो सकती है। तीस से चालीस मिनट की अवधि के नाटक में आठ से बारह पात्र। अगर एक घंटे या उससे ज्यादा अवधि का रेडियो नाटक लिखना ही पड़ जाए तो उसमें पंद्रह से बीस भूमिकाएँ गढ़ी जा सकती हैं। पात्रों की संख्या के मामले में दो संकेत और बताई गई संख्याएँ एक अंदाजा मात्र हैं। अर्थात पंद्रह मिनट के रेडियो नाटक में अगर जरूरत है तो सात या आठ किरदार भी हो सकते हैं, लेकिन ये संख्या बहुत ज्यादा बढ़ाई तो जैसा पहले ही कहा था, श्रोता के लिए मुसीबत उठ खड़ी हो सकती है। दूसरे, हम जब इन संख्याओं की बात कर रहे हैं तो ये प्रमुख और सहायक भूमिकाओं की संख्या है। छोटे-मोटे किरदारों की गिनती इनमें नहीं की गई है। मतलब फेरी वाले की एक आवाज या पोस्टमैन का एक संवाद या न्यायालय में जज का सिर्फ ऑर्डर ऑर्डर कहना आदि। पृष्ठ 150।
तो हमने देखा कि रेडियो नाटक के लिए कहानी का चुनाव करते समय हमें तीन मुख्य बातों का ख्याल रखना है। कहानी सिर्फ़ घटना प्रधान न हो, उसकी अवधि बहुत ज़्यादा न हो, धारावाहिक की बात दीगर है तथा पात्रों की संख्या सीमित हो। अब आती है बारी रेडियो नाटक लिखने की। जैसा कि पहले भी ज़िक्र हुआ था, मंच का नाट्य लेख, फ़िल्म की पटकथा और रेडियो नाट्य लेखन में काफ़ी समानता है। सबसे बड़ा फ़र्क यही है कि इसमें दृश्य गायब हैं। उसका निर्माण भी ध्वनि प्रभावों और संवादों के ज़रिए करना होगा। यहाँ एक बात और समझ लीजिए, ध्वनि प्रभाव में संगीत भी शामिल है। अपनी बात को और बेहतर ढंग से समझने के लिए एक उदाहरण की मदद लेते हैं। मान लीजिए दृश्य कुछ इस प्रकार का है। रात का समय है और जंगल में तीन बच्चे राम, श्याम और मोहन रास्ता भटक गए हैं। फ़िल्म या मंच पर इसे प्रकाश, लोकेशन, मंच सज्जा, ध्वनि प्रभावों और अभिनेताओं की भाव भंगिमाओं से दिखाया जा सकता था। रेडियो के लिए इसका लेखन कुछ इस प्रकार होगा। कट एक या पहला हिस्सा, जंगली जानवरों की आवाज़ें, डरावना संगीत, पद चाप का स्वर। यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें एक जंगल का दृश्य है और उसमें तीन बच्चे रात के समय में डरे सहमे से खड़े हुए हैं। राम, श्याम, मुझे बड़ा डर लग रहा है। कितना भयानक जंगल है। हाँ हाँ। श्याम, डर तो मुझे भी लग रहा है राम, इतनी रात हो गई, घर में अम्मा बाबू सब परेशान होंगे। राम, ये सब इस नालायक मोहन की वजह से हुआ। जंगल से चलते हैं, मुझे एक छोटा रास्ता मालूम है। हम्म। श्याम चौंक कर, अरे अरे मोहन कहाँ रह गया? अभी तो यहीं था। मोहन मोहन। राम लगभग रोते हुए, हम कभी घर नहीं पहुँच पाएँगे। श्याम, चुप करो। मोहन, अरे मोहन। श्याम, चुप करो। आवाज़ लगाते हुए, मोहन, अरे मोहन हो। मोहन दूर से नज़दीक आती आवाज़, आ रहा हूँ, वहीं रुकना, पैर में कांटा चुभ गया था। नज़दीक ही कोई पक्षी पंख फड़फड़ाता भयानक स्वर करता उड़ जाता है। राम चीख पड़ता है, श्याम बचाओ।
मोहन, जो नज़दीक आ चुका है।
<laughs> डरपोक कहीं का।
राम, डरे स्वर में। वो वो क्या था? मोहन।
कोई चिड़िया थी। हम लोगों की आवाजों से वो खुद डर गई थी। एक नंबर के डरपोक हो तुम दोनों।
श्याम।
मोहन रास्ता भटका दिया। आप बहादुरी दिखा रहा है।
पृष्ठ एक सौ इक्यावन। ये दृश्य इसी तरह चलेगा। आपने गौर किया होगा, शुरू में हमने अंक या दृश्य की जगह कट या हिस्सा लिखा है। दरअसल रेडियो नाटक में दृश्य नहीं होता, इसीलिए उसकी बजाय अंग्रेज़ी शब्द कट लिखने की परिपाटी है। वैसे ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है। आप अलग-अलग दृश्यों या हिस्सों को अपने तरीके से दर्शा सकते हैं। महत्वपूर्ण है संवाद और ध्वनि प्रभाव। हमने शुरू में ही ध्वनि प्रभावों से जंगल या किसी खुली जगह का संकेत दे दिया है। फिर राम भी अपने संवाद में कहता है, कितना भयानक जंगल है। अर्थात ये लोग इस समय जंगल में हैं। ये बात श्रोता को मालूम हो गई है। अब श्याम अपने अगले संवाद में इतनी रात हो गई, अर्थात स्थान, जंगल, समय, रात। अगर हमें समय और ज़्यादा स्पष्ट करना है तो श्याम का संवाद कुछ इस प्रकार हो सकता था। रात के बारह बज गए हैं, घर में अम्मा बाबू सब परेशान होंगे। तात्पर्य ये है कि आप संवादों के द्वारा दृश्य का देशकाल स्थापित कर सकते हैं। बस शर्त ये है कि वो स्वाभाविक होना चाहिए, जबरदस्ती ठूंसा हुआ न लगे। मसलन श्याम अगर ये संवाद कहे, राम रात के बारह बजे हैं और मुझे डर लग रहा है, साफ दिखाई देता है कि मात्र सूचना देने के अंदाज में संवाद लिखा गया है। हम आगे देखते हैं कि दृश्य हमें और क्या-क्या जानकारी दे रहा है। तीन दोस्त हैं, राम, श्याम और मोहन। तीनों कहीं से वापस घर आ रहे थे। मोहन ने सुझाव दिया कि उसे जंगल से होकर जाने वाला कोई छोटा रास्ता पता है। तीनों ने जल्दी घर पहुँचने की ललक में वो राह पकड़ ली और अब भटक गए हैं। हमें ये भी पता चलता है कि सबसे ज्यादा डरा हुआ राम है। डर श्याम को भी लग रहा है, लेकिन वो उस पर काबू करने की कोशिश कर रहा है। तीनों में सबसे बेफिक्र मोहन है। रेडियो नाटक में पात्रों संबंधी तमाम जानकारी हमें संवादों के माध्यम से ही मिलती है। उनके नाम, आपसी संबंध, चारित्रिक विशेषताएँ, ये सभी हमें संवादों द्वारा ही उजागर करना होता है। भाषा पर भी आपको विशेष ध्यान रखना होगा। वो पढ़ा लिखा है कि अनपढ़, शहर का है कि गाँव का, क्या वो किसी विशेष प्रांत का है?
उसकी उम्र क्या है, वो क्या रोजगार या धंधा करता है, इस तरह की तमाम जानकारियां उस चरित्र की भाषा को निर्धारित करेंगी। फिर पात्रों का आपसी संबंध भी संवाद की बनावट पर असर डालता है। एक ही व्यक्ति अपनी पत्नी से अलग ढंग से बात करेगा, अपने नौकर से अलग ढंग से, अपने बॉस के प्रति सम्मानपूर्वक रवैया अपनाएगा तो अपने मित्र के प्रति उसका बराबरी और गर्मजोशी का व्यवहार होगा। पृष्ठ एक सौ बावन। ये सब प्रकट होगा उसके संवादों से। यूं तो ये सब कुछ फिल्म और मंच के लिए लिखे गए संवादों पर भी लागू होता है, लेकिन रेडियो क्योंकि मूलतः संवाद प्रधान माध्यम है, इसलिए यहाँ इसका खास ध्यान रखना होता है। संवाद से ही संबंधित एक तथ्य और है और ये विशेषकर रेडियो नाटक पर ही लागू होता है, क्योंकि रेडियो नाटक में कौन किससे बात कर रहा है हम देख नहीं पाते, इसलिए संवाद जिस चरित्र को संबोधित है उसका नाम लेना जरूरी होता है, खास तौर पर जब दृश्यों में दो से अधिक पात्र हों। इसके अलावा रेडियो नाटक में कई बार कोई पात्र विशेष जब कोई हरकत, कोई एक्शन करता है तो उसे भी संवाद का हिस्सा बनाना पड़ता है। उदाहरण के लिए हमारा चरित्र पार्क में है और उसे बेंच पर बैठना है तो उसका संवाद कुछ इस तरह का होगा। ओह, कितनी गर्मी है आज पार्क में, चलो कुछ देर इस बेंच पर बैठ जाऊं। और वो आह की ध्वनि करता बेंच पर बैठ जाता है। इन सारी बातों को और बेहतर ढंग से समझने के लिए हम जगदीश चंद्र माथुर जी के नाटक के एक अंश को रेडियो नाटक में रूपांतरित करते हैं। हास्य भाव को पेश करने वाला संगीत। संगीत मध्यम पड़ता है। अधेड़ उम्र के बाबू राम स्वरूप का स्वर उभरता है। बाबू, अबे धीरे धीरे चल। लकड़ी के तख्त की दीवार से टकराने की आवाज। बाबू, अरे अरे, एक तख्त बिछाने में ड्राइंग रूम की सारी दीवारें तोड़ेगा क्या? अब तख्त को इधर मोड़ दे। अरे उधर, बस बस। नौकर, बिछा दूं साहब? बाबू तेज स्वर में, और क्या करेगा? परमात्मा के यहां अक्ल बढ़ रही थी तो तू देर से पहुंचा था क्या? नकल करते हुए, बिछा दूं साहब। और ये पसीना किस लिए बहाया है? तख्त को जमीन पर रखने का ध्वनि प्रभाव, साथ ही नौकर की हंसी का स्वर। नौकर, <laughs> बाबू, हंसता क्यों है? अबे हमने भी जवानी में कसरतें की हैं। कलसों से नहाता था लोटों की तरह। ये तख्त क्या चीज है?
अच्छा सुन रतन, भीतर जा और बहू जी से दरी मांग ला, इसके ऊपर बिछाने के लिए। रतन, जी साहब। बाबू, थोड़ा स्वर बढ़ाकर मानो पीछे से आवाज़ दे रहे हूँ। और चद्दर भी, कल जो धोबी के यहाँ से आई है वही। रतन, मानो दूर से ही जवाब दे रहा हूँ। जी साहब। बाबू राम स्वरूप कोई भजन गुनगुनाते हैं। शायद दर्शन दो घनश्याम नाथ मोरी आंखियाँ प्यासी हैं। फिर स्वयं से कहते हैं, पृष्ठ एक सौ तिरपन। बाबू, ओहो, एकदम नालायक है रतन। देखो कैसी धूल जमी है कुर्सियों पर। ये गुलदस्ता भी जैसे बाबा आदम के जमाने से साफ़ नहीं हुआ है। क्या सोचेंगे लड़के वाले। ओफो, अब ये झाड़न भी गायब है। अभी तो यही था। हाँ ये रहा। कपड़े के झाड़न से कुर्सी साफ़ करने की आवाज़ के साथ साथ बाबूजी का एकालाप जारी रहता है। बाबू, आज ये लोग उमा को देखकर चले जाएँ, फिर खबर लेता हूँ। श्रीमती जी की भी और इस गधे रतन की भी। चौंक कर। ये ये क्या? ये दोनों इधर ही आ रहे हैं? रतन खाली हाथ? प्रेमा, गुस्से में। मैं कहती हूँ तुम्हें इस वक्त धोती की क्या ज़रूरत पड़ गई? एक तो वैसे ही जल्दी जल्दी में। बाबू, आश्चर्य से। धोती? प्रेमा हाँ अभी तो बदल कर आए हो। बाबू, लेकिन तुमसे धोती मांगी किसने? प्रेमा, यही तो कह रहा था रतन। बाबू, क्यों बे रतन, तेरे कानों में डांट लगी है क्या? मैंने कहा था धोबी धोबी के यहाँ से जो चादर आई है उसे मांग ला। अब तेरे लिए दूसरा दिमाग कहाँ से लाऊं, उल्लू कहीं का। प्रेमा अच्छा जा, पूजा वाली कोठरी में लकड़ी के बक्स के ऊपर धुले कपड़े रखे हैं ना, उसी में से एक चादर उठा ला। रतन और दरी बीबी जी? प्रेमा, दरी यहीं तो रखी है कोने में, वो पड़ी तो है। बाबू, दरी हम उठा लेंगे, तू चादर लेकर आ। और सुन, बीबी जी के कमरे से हारमोनियम भी लेते आना, अब जल्दी जा। रतन जी साहब। बाबू, आओ तब तक हम दोनों दरी बिछा देते हैं। जरा पकड़ो उधर से, इसे एक बार झटक देते हैं। दरी झटकने का स्वर, बाबूजी के खांसने का स्वर। बाबू खांसते खांसते, कितनी गर्द भरी है इस दरी में।
ये दृश्य इसी तरह चलता रहेगा। अब देखा जाए तो नाटक के आलेख और रेडियो के आलेख में कोई खास फर्क नजर नहीं आएगा, लेकिन कुछ छोटे-छोटे अंतर हैं और यही अंतर रेडियो नाटक के लिए काफी महत्वपूर्ण बन जाते हैं। हम बताएं, इससे बेहतर होगा आप स्वयं ही दोनों दृश्यों की तुलना कीजिए और दोनों आलेखों में क्या-क्या अंतर हैं उन्हें खोजिए। ये भी समझने की कोशिश कीजिए कि ये अंतर क्यों हैं। पृष्ठ एक सौ चौवन, अभ्यास, पाठ से संवाद। एक, दृश्य श्रव्य माध्यमों की तुलना में श्रव्य माध्यम की क्या सीमाएं हैं? इन सीमाओं को किस तरह पूरा किया जा सकता है? दो, यहाँ कुछ दृश्य दिए गए हैं। रेडियो नाटक में इन दृश्यों को आप किस किस तरह से प्रस्तुत करेंगे, विवरण दीजिए। क, घनी अंधेरी रात। ख, सुबह का समय। ग, बच्चों की खुशी। घ, नदी का किनारा। अंग, वर्षा का दिन। तीन, रेडियो नाटक लेखन का प्रारूप बनाइए और अपनी पुस्तक की किसी कहानी के एक अंश को रेडियो नाटक में रूपांतरित कीजिए।